Salman Khan की मच अवेटेड फिल्म tiger 3 का Trailer Release हो चुका है। इसका इंतजार कब से Salman Khan के फैंस को था, लेकिन Trailer Release पर ही यशराज फिल्म्स की टीम की तरफ से हुई बड़ी गलती। अब यह गलती थी या वाकई में किसी डिस्प्यूट को छुपाने के लिए ये किया गया, ये तो नहीं कह सकते, लेकिन क्या कुछ हुई है कंट्रोवर्सी Trailer Release पर, चलिए जानते हैं। Salman Khan की tiger 3 का trailer 16 अक्टूबर को रिलीज किया गया। रिलीज से एक दो दिन पहले से ही Salman Khan यशराज फिल्म्स trailer को शाउट आउट दे रहे थे और अपने फैंस को बता रहे थे कि किस तरह से trailer आने वाला है। Salman Khan की जितनी भी पोस्ट थी Trailer Release से पहले, उसमें उन्होंने यशराज फिल्म्स को टैग किया, katrina kaif को टैग किया, जितने भी लोग इस फिल्म का हिस्सा थे उन्हें टैग किया, लेकिन Emraan Hashmi को टैग नहीं किया। Trailer जब आज रिलीज हुआ तो रिलीज से पहले यूट्यूब प्रीमियर पर भी Emraan Hashmi का नाम मेंशन नहीं था। जैसे ही Trailer Release हुआ और Emraan Hashmi के फैंस ने टाइटल से Emraan Hashmi का नाम गायब देखा तो सोशल मीडिया पर बड़ा बवाल मच गया और लोगों ने कहा कि यशराज फिल्म्स और Salman Khan इनसिक्योर हो गए हैं Emraan Hashmi से। यही कारण है कि पूरे trailer में Emraan Hashmi की सिर्फ आवाज़ रखी है, लेकिन लास्ट में Emraan Hashmi को जिस एक सीन में दिखाया है उस एक सीन में भी Emraan Hashmi Salman Khan पर भारी पड़े हैं और इसी इनसिक्योरिटी के चलते Emraan Hashmi के रोल को हाईली एडिट किया गया है। सोशल मीडिया पर कई लोगों ने यह दावा किया है कि यशराज फिल्म्स और Emraan Hashmi के बीच बड़ा डिस्प्यूट हो गया है tiger 3 को लेकर, क्योंकि according to sources Emraan Hashmi का रोल हाईली एडिट किया गया है फिल्म में। जितना उन्होंने शूट किया है उसका बहुत कम पोर्शन फिल्म में रखा गया है। इस बात से Emraan Hashmi नाराज हुए। Emraan Hashmi और यशराज फिल्म्स के बीच डिस्प्यूट हुआ। यही कारण है कि यशराज फिल्म्स ने Emraan Hashmi का नाम तक अपने टाइटल्स में नहीं लिखा, उन्हें टैग तक नहीं किया और उन्हें trailer में भी कम स्पेस दी है। हालांकि जैसे ही ये कंट्रोवर्सी मीडिया में आई और इस पर बात शुरू हुई, यशराज फिल्म्स ने तुरंत टाइटल चेंज कर दिया और Emraan Hashmi का नाम बाद में डाला गया। लेकिन जो पुरानी पोस्ट थी उनसे Emraan Hashmi का नाम गायब होना कहीं ना कहीं कुछ अनसुनी कहानी तो कहता है कि ज़रूर कुछ तो प्रॉब्लम है। खैर, Emraan Hashmi ने जब अपने अकाउंट से tiger 3 का trailer शेयर किया, उसने इन सारी बातों को फुल स्टॉप लगा दिया और ये समझ आ गया कि प्रॉब्लम्स अपनी जगह होंगी, लेकिन Emraan Hashmi भी tiger 3 को फुल सपोर्ट कर रहे हैं।